नमस्कार, स्वागत है आपका Parliamentary Business में। मैं हूं आपके साथ पवन शर्मा। आज हमारे साथ है दार्जिलिंग से बीजेपी के सांसद राजू बिस्ता जी। बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार, नमस्कार पवन जी, धन्यवाद।
सर मेरा पहला सवाल है, अ, पश्चिम बंगाल में अगले साल चुनाव होने वाले हैं, बीजेपी की क्या स्थिति है पश्चिम बंगाल के अंदर?
देखिए, मैं आपको ये बात स्पष्ट कह रहा हूँ कि 2021 में मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की पश्चिम बंगाल में सरकार बन रही है और 200 से ज़्यादा सीट जो है बीजेपी की आएगी। उसका कारण है कि आज पश्चिम बंगाल की जनता टीएमसी और ममता दीदी से त्रस्त है। जिस तरह से 10 साल में टीएमसी की सरकार चली, उससे वहाँ की जनता जो है टीएमसी से दुखी है। आप कोई भी विषय ले लीजिए, किसी भी क्षेत्र में पिछले 10 साल में पश्चिम बंगाल में काम नहीं हुआ और 34 साल के बाद जिस स्थिति में सीपीएम छोड़ के गए थे उससे ज़्यादा और डिटोरेशन हुआ है। आज पश्चिम बंगाल में आप देखेंगे हर दिन जो है वहाँ पे डेमोक्रेसी की हत्या होती है। और मैं उदाहरण के साथ बताता हूँ कि आपने जैसा बताया, मैं दार्जिलिंग का सांसद हूँ। आज दार्जिलिंग के अंदर में जो सेमी ऑटोनोमस बॉडी जीटीए चलती है वो बगैर चुनाव के 2011 से लगातार चल रही है। 9 साल हो गए, आज तक चुनाव नहीं हुआ। इसी तरह से दार्जिलिंग का म्यूनसिपलिटी जो है वहाँ पे प्रशासन उसको चला रही है, उसका भी कोई चुनाव नहीं हुआ। इतना ही नहीं, सिलीगुड़ी मेरे ही क्षेत्र में पड़ता है, सिलीगुड़ी का जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, उसका चुनाव नहीं हुआ, वहाँ पे भी एक बीओए को बिठा करके उस वो चलाया जा रहा है। इसी तरह पंचायत के चुनाव नहीं हुए और पंचायत भी आज प्रशासन द्वारा चलाया जा रहा है। ये मैं आपको उदाहरण बता रहा हूँ। इसी तरह से जो है वहाँ पे आप देखेंगे कि संविधान को कमज़ोर करने का पश्चिम बंगाल में आए दिन टीएमसी की सरकार प्रयास करती है। वहाँ कटमनी चलता है, करप्शन चलता है, गुंडा राज चलता है और सिंडिकेट राज चलता है। चिट फनी, चिट फंड में, अ, टीएमसी के सारे नेता ज़्यादातर जो है उसके अंदर में लिप्त है। लोग अपनी भावनाओं को, अपनी संवेदनाओं को पक-, प्रकट नहीं कर सकते, ऐसी स्थिति में पश्चिम बंगाल है। और हम सब जानते हैं पश्चिम बंगाल भारत में एक अग्रणीय, अ, राज्य होता था, लेकिन आज, अ, मोदी जी के नेतृत्व में जिस तरह से जो है, अ, भारत आगे बढ़ रहा है, लेकिन पश्चिम बंगाल आज पिछड़ रहा है। और पश्चिम बंगाल की 9 करोड़ से ज़्यादा जनता ने यह मन बनाया है कि इस बार हम मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार देखना चाहते हैं।
अ, ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी, एक के बाद एक नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, उनकी क्या वजह मानते हैं आप?
देखिए, मैं आपको बताऊं, ममता दीदी और टीएमसी का डूबना तय है और टीएमसी की जहाज में छेद हो चुका है और 2021 में इस टीएमसी के जहाज का बंगाल की खाड़ी में डूबना तय है। और जिस तरह से 10 साल की इनकी शासन और सरकार चली, इनके अपने ही कार्यकर्ता और नेता इनसे संतुष्ट नहीं है। इन्होंने परिवारवाद को बढ़ावा दिया है और जिस लेवल का, हाईएस्ट लेवल का जो करप्शन होता है उससे इनके अपने नेता दुखी हैं और जो अच्छे नेता है वो डूबते हुए जहाज को देख करके अपने आप को बचाने के लिए कूद रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी विश्व की आज सबसे बड़ी पार्टी है और जो अच्छे नेता टीएमसी छोड़ करके भाजपा में आना चाहते हैं, हम दिल खोल के उनका स्वागत करेंगे।
मेरा एक सवाल है, ममता बनर्जी की राजनीति को आप किस तरीके से देखते हैं पश्चिम बंगाल की नज़रिए से?
देखिए, ममता दीदी तुष्टिकरण की राजनीति करती है, भेदभाव की राजनीति करती है और आ, ममता दीदी के लीडरशिप में बंगाल का एक इतना नुकसान हुआ, इतना मिसमैनेजमेंट से सरकार चली है। आपको मैं उदाहरण के लिए बताना चाहूँगा, जब 34 साल सीपीएम का शासन था पश्चिम बंगाल में, बंगाल का कर्जा एक लाख नब्बे हजार करोड़ रुपया था चौंतीस साल में। लेकिन पिछले साढ़े नौ दस साल के अंदर में आज बंगाल का कर्जा बढ़ करके चार लाख पचहत्तर हजार करोड़ का हो गया है। यानी हर एक बंगाल के नागरिक के ऊपर में पचास हजार से ज़्यादा का कर्जा है। और आज जो है पश्चिम बंगाल में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है। जबकि मैं आपको बताना चाहूँगा, पश्चिम बंगाल में वो सारी क्षमताएं और वो सारे पोटेंशियल है कि हम भारत के नंबर वन राज्य बन सकते हैं। 210 किलोमीटर से ज़्यादा का कोस्ट लाइन है और जो है 5000 किलोमीटर से ज़्यादा का नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे है। इतना ही नहीं, सबसे ज़्यादा बारिश होती है, इसका अर्थ सीधा ये निकलता है कि एग्रीकल्चर की अपार संभावनाएं हैं। दार्जिलिंग जैसे हिल्स है, पहाड़ियाँ हैं और जो है इसके कारण टूरिज्म को बहुत बढ़ावा मिल सकता है। इतना ही नहीं, शहर के बीचों बीचों में, कलकत्ता के बीचों बीच में गंगा नदी बहती है, नॉर्थ बंगाल में तीस्ता नदी है, तो हाइड्रो के बहुत अपार जो है संभावनाएं आज पश्चिम बंगाल में हैं। और भारत देश में सबसे ज़्यादा एमएसएमई अगर कहीं है तो वो भी पश्चिम बंगाल में। इंटेलेक्चुअल लोगों की कमी नहीं है, पढ़े लिखे नोबेल प्राइज़ पाने वाले बहुत सारे लोग हैं। इतना क्षमता और पोटेंशियल होते हुए भी जो है पश्चिम बंगाल में जो विकास होना चाहिए था, जिस तरह का कार्य होना चाहिए था, उस तरह से नहीं हुआ। और पश्चिम बंगाल की सरकार ने पश्चिम बंगाल की जनता और पश्चिम बंगाल को लूटने का काम किया है। उनके पास न तो कोई विजन है, न तो कोई मिशन है और 10 साल में पश्चिम बंगाल को और बर्बाद करने का काम टीएमसी ने किया है।
अब पिछले लगभग चार सालों से लगातार बीजेपी के जो तमाम नेता हैं लगातार ममता बनर्जी पे हमला कर रहे हैं कि ममता बनर्जी तुष्टीकरण की राजनीति कर रही हैं। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के अंदर तुष्टीकरण कितना बड़ा मुद्दा होगा आपके हिसाब से?
देखिए, ये बीजेपी से ज़्यादा जनताओं का एक बड़ा मुद्दा है, क्योंकि वहाँ पे जो है लोगों के साथ भेदभाव हुआ है और ये एकदम साफ-साफ दिखता है। आप वहाँ पे जो है कोई भी व्यक्ति आज़ादी से अपना जो है धर्म का पालन नहीं कर सकता। आप राम मंदिर के नाम से राम का झंडा लेकर के सड़क पे नहीं उतर सकते। सो ये साफ दिखता है और लोगों के ऊपर में बहुत अन्याय और अत्याचार ममता दीदी ने किया है, टीएमसी की सरकार ने किया है और इसका जवाब जो है 2021 में ममता दीदी को जरूर मिलेगा।
सर, लगातार मैंने पहले भी सवाल पूछा आपसे कि लगातार बड़े नेता ममता बनर्जी पार्टी के आरोप लगा रहे हैं कि जो उनके भतीजे हैं अभिषेक बनर्जी, उनका दखल बहुत बढ़ रहा है ममता बनर्जी के फैसलों में। क्या वाकई सर ऐसा है?
देखिए, जनरली ऐसा होता है, जो पार्टी परिवारवाद को बढ़ावा देती है और जो पार्टी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बन करके काम करती है, जिनको जनता से कोई लेना देना नहीं है, जिनको राज्य के विकास से कोई लेना देना नहीं है, उन सब पार्टियों का आज तक ऐसा ही हर्ष हुआ है और टीएमसी का भी वही होना तय है।
एक मेरा सवाल है, ममता बनर्जी 2019 के जब लोकसभा चुनाव हो रहे थे तो ममता बनर्जी विपक्ष का एक चेहरा बनने की बहुत कोशिश की थी उन्होंने, जो सफल नहीं हो पाई। मोदी विरोध में ममता बनर्जी क्या पश्चिम बंगाल को भूल गई है? पश्चिम बंगाल पर उनका ज़्यादा ध्यान नहीं है। एनआरसी का मुद्दा हो या सीएए का मुद्दा हो, लगातार बहुत ज़्यादा विरोध उन्होंने किया है। तो राष्ट्रीय मुद्दे कुछ ज़्यादा ममता बनर्जी उठा रही हैं आजकल। पश्चिम बंगाल के मुद्दों को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है, जैसे कि तमाम कार्यकर्ताओं की वहाँ हत्या हो रही है। तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, सच्चाई ये है कि ममता दीदी ने जिस तरह की सरकार 10 साल चलाई है, उनको भी ये बात इसकी भनक लग चुकी है कि अब 2021 के बाद वो मुख्यमंत्री नहीं रहेगी। और जो पश्चिम बंगाल की जो कमियां हैं और जिस तरह की टीएमसी की सरकार पश्चिम बंगाल में चली, जो उन सरकार की कमियां हैं उसको छुपाने के लिए कभी सीए बिल का विरोध करती है या केंद्र सरकार के द्वारा कोई भी देश हित में लिया गया काम उसका विरोध करती है, ये अक्सर देखने में आया है। अब जैसे सीए कानून है, लाखों जो है शरणार्थी बांग्लादेश से और आसपास के देशों से आकर के पश्चिम बंगाल में रहे हैं और इतने सालों से रह रहे हैं बेचारे, उनके पास न तो राशन कार्ड है, न तो उनके पास और किसी तरह की सरकारी सुविधा मिलती है। इतने त्रस्त लोग थे, उनको जो है पूरा अधिकार देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया, लेकिन ममता दीदी को ये देखा नहीं गया और सिर्फ और सिर्फ राजनीति के लिए उन्होंने इसका विरोध किया। सो इस तरह से जितने भी केंद्र सरकार की योजनाएं उनका विरोध करती हैं, चाहे वो आयुष्मान भारत हो, चाहे किसान सम्मान निधि हो। आज देखिए करीब बहत्तर लाख से ज़्यादा किसान पश्चिम बंगाल के वंचित हैं, क्योंकि जो केंद्र की सरकार की तरफ से जो उनको सहयोग मिल रहा है वो उसका लाभ नहीं ले पा रहे हैं।
बांग्लादेशी घुसपैठ ये कितना बड़ा मुद्दा है आपके हिसाब से पश्चिम बंगाल के अंदर?
देखिए, ये पश्चिम बंगाल में बड़ा मुद्दा है। उसका कारण ये है कि पश्चिम बंगाल एक बहुत संवेदनशील प्रदेश है और जो है टीएमसी की सरकार इलीगल घुसपैठियों को बढ़ावा देती है वोट बैंक के खातिर। और आप देखिए ना, आज टीएमसी के बड़े नेता कार्यकर्ताओं के घर में बम मिल रहे हैं, उनके घरों में बम की जो है फैक्ट्रियां चल रही है और आए दिन आईएसआई के मॉडल मिल रहे हैं और जो है बाहर के जो है बांग्लादेश के टेररिस्ट ग्रुप के लोग जो है पश्चिम बंगाल में पकड़े जा रहे हैं। सो ये साफ दिखता है कि पश्चिम बंगाल में अशांति फैलाना चाहते हैं, जिसको हम नहीं होने देंगे। और ये इस चुनाव में भी बड़ा मुद्दा रहेगा, क्योंकि देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, दार्जिलिंग जिस क्षेत्र का मैं सांसद हूँ, दार्जिलिंग एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ चार इंटरनेशनल बॉर्डर से घिरा हुआ है। हमारे पड़ोस में नेपाल है, बांग्लादेश है, भूटान है और चाइना एयर डिस्टेंस में करीब 50 किलोमीटर दूरी पे चाइना है। सो इसी तरह का पूरा जो है बॉर्डर से घिरा हुआ प्रांत होने के कारण भारत देश के लिए हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल सिक्योरिटी के एंगल से बहुत पश्चिम बंगाल मायने रखता है। लेकिन इस सरकार ने वोट बैंक की खातिर जो है उसको भी कमज़ोर करने की कोशिश की है।